बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी family physician doctor Kausar health care channel से आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है diet in pregnancy. जैसे ही कोई ख़ातून प्रेग्नेंट होती है तो अक्सर उसके जहन में सवाल होता है और डॉक्टर से भी कई दफ़ा वो आके पूछती हैं कि डॉक्टर साहब हमें क्या खाना चाहिए। तो आज की वीडियो में हम आपको खाने पीने के बारे में डिटेल मालूमात फ़राहम करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जो लोग पहले से सब्सक्राइब कर रहे हैं उनका हम बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि हमने थाउजेंड सब्सक्राइबर क्रॉस कर लिए हैं। आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स का, आपकी दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपके जहन में कोई हेल्थ इशू हो जिसके बारे में आप डिस्कस करना चाहती हो तो आप ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ और सबसे पहले देखते हैं कि आखिर हमें pregnancy में कितनी एक्स्ट्रा कैलोरीज़ की ज़रूरत होती है। फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर में आपको कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा कैलोरीज़ की ज़रूरत नहीं होती और इस ट्राइमेस्टर में तो वैसे भी अक्सर ख़वातीन को नोज़िया वॉमिटिंग की शिकायत होती है, जिसकी वजह से वो इतना अच्छा खा पी नहीं सकती और या उनका मन नहीं चाह रहा होता और इतना वेट भी इस ट्राइमेस्टर में गेन नहीं होता, इसलिए कोई एक्स्ट्रा कैलोरीज़ की ज़रूरत नहीं है। सेकंड ट्राइमेस्टर में आपको तकरीबन 340 एक्स्ट्रा कैलोरीज़ की ज़रूरत होगी और थर्ड ट्राइमेस्टर में 450 एक्स्ट्रा कैलोरीज़ की ज़रूरत होगी और ये आप अपने खाने पीने से आराम से हासिल कर सकती हैं। अब देखते हैं कि आपको आखिर क्या खाना चाहिए। देखा यह गया है कि अक्सर ख़वातीन जब प्रेग्नेंट होती हैं तो उनके घर वाले या इर्द गिर्द के दूसरे लोग उनको कहते हैं कि अब तुमने दो के लिए खाना है, क्योंकि अब एक नहीं आप दो हो, और वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। आपने ऐसा बिल्कुल नहीं करना। आपको जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो है हेल्दी बैलेंस डाइट, ना कि बहुत ज़्यादा उसकी क्वांटिटी इंक्रीज़ की जाए। यानी आपने अपनी डाइट की क्वालिटी को बेहतर रखना है। इसमें सबसे पहले जो ज़रूरी चीज़ है वो प्रोटीन का शामिल होना है। प्रोटीन तो आपको पता है आपके बच्चे की ग्रोथ के लिए नहायत ज़रूरी है, मसल्स की ग्रोथ के लिए, ऑर्गन की ग्रोथ के लिए।
तो इसके लिए आपने ये करना है कि प्रोटीन आप मीट से ले सकती हैं। मीट यानी रेड मीट हो, वाइट मीट हो। रेड मीट में छोटा गोश्त भी हो सकता है, बड़ा गोश्त भी हो सकता है। वाइट में चिकन और फ़िश भी हो सकती है। इसी तरह से मज़ीद प्रोटीन के लिए आप एग ले सकते हो, मिल्क ले सकते हो, योगर्ट ले सकते हो, नट्स ले सकते हो। इन सब चीज़ों में प्रोटीन मौजूद होती है। अब आपने ऐसा नहीं करना कि ये सारी चीज़ें आपने एक ही खाने में इंक्लूड कर देनी है। इनमें से कोई भी चीज़ जो है वो आपके एक मील के अंदर ज़रूर होनी चाहिए। देखा यह गया है कि फ़िश के लिए लोग कहते हैं कि गर्म है नहीं खाएं, लेकिन आप हफ्ते में दो से तीन बार कुछ पोर्शन फ़िश के ले सकते हैं। इसी तरह से मिल्क के बारे में कहा जाता है कि जी रेशा हो जाता है। मिल्क और योगर्ट प्रोटीन के अलावा कैल्शियम के बहुत बड़े सोर्सेज हैं। इनको लेना आपके लिए नहायत ज़रूरी है। आप कम अज़ कम दो कप मिल्क के जो है ना अपनी डेली डाइट में ज़रूर शामिल करें। फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स ये आपके लिए नहायत ज़रूरी हैं, क्योंकि ये आपको विटामिन और मिनरल्स के अलावा आपको फ़ाइबर की एक बहुत बड़ी क्वांटिटी जो है वो प्रोवाइड करती हैं। फ्रूट आप कोई भी ले सकती हैं, जो भी मौसमी फल हो आप उसको जो है अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकती हैं। उसको स्नैक के तौर पे भी ले सकती हैं, यानी इन बिटवीन मील्स या खाने के बाद भी ले सकती हैं। इसी तरह से वेजिटेबल मौसमी जो है वो भी कोई ना कोई आपके खाने के अंदर शामिल होनी चाहिए। अब आपने ये नहीं करना कि बहुत ज़्यादा फ्रूट्स जो हैं आप लगातार खाती जा रही हैं, ऐसा नहीं करना। एक या दो फ्रूट आप दिन के लिए वो ही बहुत ज़्यादा काफ़ी हैं। कार्बोहाइड्रेट्स ये हमारी ग़िज़ा का एक नहायत अहम जुज़ है। इसको हम कहाँ कहाँ से ले सकते हैं? रोटी है, चावल है, ब्रेड है, पेस्टा है, नूडल्स हैं, ये सब चीज़ें जो हैं आपको जो है कार्बोहाइड्रेट्स की बड़ी मिकदार देती हैं। लेकिन कोशिश ये करनी है आपने कि कार्बोहाइड्रेट्स आपने लेने ज़रूर हैं, लेकिन उनकी क्वांटिटी थोड़ी कम रखें। प्रोटीन जो है उसको ज़्यादा आपने डाइट में शामिल करना है। कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा लेने से आपका वेट बहुत ज़्यादा हो सकता है, जो कि pregnancy और डिलीवरी दोनों में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर सकता है। इसी तरह से डिलीवरी के बाद आपको वो वेट को शेड करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए कार्बोहाइड्रेट्स को थोड़ी मिकदार में आप अपनी डाइट में शामिल रखें। अगली जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है फ़ैट्स। फ़ैट्स जो है वो हमें ऑयल से, बटर से, घी से, इन सबसे मिलती है। देखा यह गया है कि अक्सर ख़वातीन को जो प्रेग्नेंट होती हैं उनको देसी घी अक्सर दूध के अंदर मिला के दिया जाता है या कोई और चीज़ बना के दी जाती है ताकि उसको ताकत आए। आपको इससे ताकत तो आ सकती है, लेकिन ये फ़ैट के स्टोर्स को आपके जिस्म में ज़्यादा कर देगा। इसलिए बेहतर ये है कि ऑयल या घी जो आपके सालन डेली पक रहे हैं उनके अंदर जितना मौजूद है वो ही आप इस्तेमाल करें, एक्स्ट्रा जो है वो आपने नहीं लेना। पानी का आपने ख़ास ख्याल रखना है। तीन से चार लीटर पानी आपने डेली इस्तेमाल करना है। पानी को आप सादा रखना चाहते हैं या कोई चीज़ ऐड करके लेना चाहते हैं, आप किसी भी तरीके से पानी का इस्तेमाल आपने ज़रूर करना है। अब देखते हैं कि कौन सी चीज़ों को आपने डाइट में अवॉइड करना है। ऐसे फूड्स जिनके अंदर शुगर बहुत ज़्यादा है, मसलन चॉकलेट्स हैं, बिस्किट्स हैं, केक्स हैं, पेस्ट्रीज़ हैं, फिज़ी ड्रिंक्स हैं, इनसे आपने परहेज़ करना है। फिज़ी ड्रिंक्स जो हैं ना सिर्फ आपको बहुत ज़्यादा शुगर प्रोवाइड करती हैं बल्कि आपको डिहाइड्रेट कर देती हैं, यानी आपके जिस्म में पानी की कमी होना शुरू हो जाती है। दूसरी जो चीज़ जिसको आपने अवॉइड करना है वो है फ़ैट्स। फ़ैट्स जो है, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि एक्स्ट्रा घी या मक्खन, ये चीज़ें आपने डाइट में इंक्लूड नहीं करनी और बहुत ज़्यादा फ्राइड चीज़ों से आपने परहेज़ करना है। इसके अलावा जंक फूड, कैंड फूड, इनसे भी आपने दूर रहना है। कुछ एहतियात आपने खाना पकाने में भी करनी है कि आप जो फ्रूट या वेजिटेबल आपके घर में आए उसको आपने अच्छी तरह से साफ़ करना है ताकि कोई भी जरासीम आपके जिस्म तक ना पहुंच सके। दूसरा ये कि कोशिश ये करें कि कोई बासी फूड ना खाएं, बल्कि फ्रेशली प्रिपेयर्ड फूड जो है वो इस्तेमाल करें। अगर आप एग या सॉसेजेस वगैरह ले रही हैं तो इनका थॉरली कुक होना नहायत ज़रूरी है। कच्चा पक्का अंडा जो है उसको आपने इस्तेमाल नहीं करना, फुली कुक्ड होना ज़रूरी है। अब बैलेंस डाइट के साथ साथ अगर आपकी डॉक्टर आपको कैल्शियम, विटामिन डी, आयरन या फॉलिक एसिड के सप्लीमेंट्स देते हैं तो उनको भी इस्तेमाल करना लाज़मी है ताकि आपके बच्चे तक पूरे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो आसानी से पहुंच सकें और आपका बच्चा जो है वो उसकी ग्रोथ अच्छी और हेल्दी हो। उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। आप अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।